दोस्तों Study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष में छंद विषय पर दोस्तों क्लास लेकर हाजिर हूं। जी हां दोस्तों, छंद को हम पढ़ने वाले हिंदी में और आज हमारा उनचासवां दिन है। देखिए, अगर लगातार अड़तालीस दिनों तक क्लास आपने नहीं देखा या पीछे की क्लास किसी वजह से आप नहीं देख पाए तो एक बार जाके जरूर देखिएगा, क्योंकि जबरदस्त सवालों को लेकर मैं आप सभी के बीच में हूं, लगातार बना हुआ हूं। तो आइए देखते हैं कि आज की स्पेशल क्लास में कौन कौन से सवाल पूछे जाएंगे। वैसे आपको बड़ी बेसब्री से इंतजार था इस छंद चैप्टर का, और आज आपका ना ये बेसब्री का बात टूटने वाला है, क्योंकि आज मैं इस सवाल में मतलब इस टॉपिक में ऐसे ऐसे चीजों को रखा हूं ना, ऐसे ऐसे सवालों को रखा हूं जहां आप सबसे ज्यादा कंफ्यूज होंगे, ठीक है। लेकिन कोई बात नहीं, पूरी क्लास को देखिएगा, सब कुछ आपको याद होगा, ठीक है। याद रखिएगा, हिंदी इंडिविजुअल की तरह अलग अलग विषय के फाउंडेशन बैच बन रहे हैं दोस्तों, तो एक मौका दीजिए Study91 को और हमारी टीम के साथ जुड़िए, हमारे चैनल से जुड़िए, प्लेटफॉर्म से जुड़िए, निश्चित रूप से आप संतुष्ट होंगे। देखिए, अब तो किताबें भी आ चुकी हैं, ये हमारी हिंदी विषय की किताब है, ठीक है, जिसे आप अमेजन, फ्लिपकार्ट या फिर हमारी वेबसाइट Study91.co.in से परचेज कर सकते हैं, हमारे ऐप से भी परचेज कर सकते हैं। किसी तरह की दिक्कत हो तो हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। चलिए सीधे सवालों को शुरू किया जाए और देखा जाए कौन कौन सा सवाल दिया गया, ठीक है। मेरी कोशिश रहेगी ज्यादा से ज्यादा तथ्य आपको कैसे याद करा दूं, ये आज का हमारा काम रहेगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। लिख रहा मात्रा की दृष्टि से, जी हां दोस्तों, मात्रा की दृष्टि से दोहा के ठीक विपरीत होता है। जी हां दोस्तों, दोहा के ठीक विपरीत क्या होता है? अब आधे से ज्यादा बच्चों को तो यही नहीं पता कि सर दोहा क्या होता है, ठीक है। दोहा तो याद रखें दोस्तों, दोहा में याद रखेगा हमेशा क्या करता है ना, छंद में खास करके आपसे मात्रा पूछता है। क्या पूछता है? मात्रा, कि भाई छंद के अलग अलग चरण में कितने कितने मात्राएं होती हैं। तो अगर दोहा की बात करें तो दोस्तों दोहा में याद रखेगा ग्यारह और तेरह मात्राओं पर दोस्तों यति होती है। इतने मात्राओं पर क्या होती है? यति होती है। और अगर आपसे कुल मात्राओं की संख्या पूछे तो ग्यारह तेरह जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, आपका हो जाएगा चौबीस। कितना हो जाएगा? तो कुल मात्राओं की संख्या कितनी होती है? कुल चौबीस मात्राएं होती हैं और ग्यारह और तेरह पर क्या होती है? यति। ये ग्यारह तेरह पर यति का क्या मतलब दोस्तों? तो याद रखिएगा जो विषम लाइन होता है, यानी पहली और तीसरी में तेरह मात्राएं पाई जाती हैं, और जो सम लाइनें होती हैं दोस्तों, यानी दूसरे और चौथे नंबर के लाइन पर ग्यारह मात्राएं देखने को मिलती हैं। और इसका ठीक विपरीत क्या होता है दोस्तों? इसका ठीक उल्टा होता है दोस्तों सोरठा। जी हां दोस्तों, इसका ठीक उल्टा क्या होता है? सोरठा होता है। सोरठा में क्या होता है? ग्यारह तेरह मात्राओं पर यति देखने को मिलता है, ठीक है। लेकिन कुल मात्राओं की संख्या क्या रहता है दोस्तों? वो पहले भी चौबीस था और अभी भी चौबीस है, तो मात्राओं की संख्या तो ही रहती है, लेकिन यति ये बदल जाता है, इसलिए कहा गया कि दोहा का उल्टा क्या होता है? सोरठा होता है। जी हां दोस्तों, तो दोहा का उल्टा क्या हो जाएगा? सोरठा हो जाएगा। ये इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, चौपाई में दोस्तों याद रखेगा प्रत्येक चरण में कितनी मात्रा होती है? तो चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राओं की संख्या होती है सोलह, सोलह मात्रा पाई जाती है। और चरण कितने होते हैं दोस्तों? तो चार चरण पाए जाते हैं, चार चरण होते हैं और प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। इतनी बात याद हुआ आपको, ठीक है। बहुत लोगों का दिमाग छप्पे पर जा रहा है, बहुत सारे बच्चों का दिमाग रोला पर जा रहा है, बहुत सवाल हैं रोला छप्पे पर, अगर इसी में सब कुछ बता दूंगा तो भाई छंद चैप्टर क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है। धीरे धीरे एक एक बातों को याद करते चलिए मेरे साथ, ठीक है। अभी मैंने आपको क्या सिखाया कि दोहा, दोहा में क्या होता है दोस्तों, तो दोहा में याद रखिएगा तेरह ग्यारह मात्राओं पर यति होती है। कुल मात्राओं की संख्या कितनी होती है, चौबीस होती है। इसका उल्टा सोरठा होता है, सोरठा में ग्यारह तेरह पर यति होती है, कुल मात्राओं की संख्या चौबीस होती है। चौपाई में दोस्तों याद रखेंगे प्रत्येक चरण में सोलह मात्रा होती है, चरण की संख्या कितनी होती है, चार होती। इतनी बातें आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा याद रखेगा ये दोहा और सोरठा जो होता है ना, ये अर्धमात्रिक कहे जाते हैं। क्या कहे जाते हैं दोस्तों, अर्ध सममात्रिक। क्या कहा जाता है इन्हें, इन्हें कहा जाता है अर्ध सममात्रिक कहा जाता है, ठीक है। समझ में आया? याद रखिएगा दोहा को सोरठा को क्या कहा जाता है, अर्ध सममात्रिक कहा जाता है। जबकि चौपाई क्या होता है दोस्तों, चौपाई को सममात्रिक में रखते हैं। ध्यान दीजिएगा, चौपाई जो होता है दोस्तों ये सममात्रिक के अंतर्गत आता है और दोहा और सोरठा किसके अंतर्गत आता है, यह अर्ध सममात्रिक के अंतर्गत आता है। इतनी बात याद रखेंगे, अभी के लिए सिर्फ इतनी बातें याद रखें, ठीक है। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे मैं आपको और चीजें याद कराते चलूंगा। लिख रहा अनुष्टुप क्या है, तो बहुत सामान्य सा चीज है दोस्तों। अनुष्टुप एक छंद का नाम है, कोई अलंकार रस या गुण नहीं दोस्तों। ये क्या है, अनुष्टुप क्या होता है दोस्तों, ये एक छंद का नाम है, ठीक है। अच्छा एक चीज और बताओ दोस्तों, जब कभी आप छंद पढ़ेंगे ना तो छंद में आप देखेंगे कि छंद दो तरीके के होते हैं, ठीक है। पहला होता है दोस्तों मात्रिक छंद, दूसरा होता है वर्णिक छंद। क्या क्या होता है, मात्रिक छंद होता है और वर्णिक छंद होता है, ठीक है। मात्रिक और वर्णिक। वापस से दोस्तों आप पढ़ेंगे कि मात्रिक छंद दोस्तों तीन भागों में बढ़ जाते हैं। एक होता है सममात्रिक, क्या होता है सममात्रिक, जहां मात्राओं की संख्या समान हो। एक होता है अर्ध सममात्रिक, क्या होता है अर्ध सममात्रिक, और एक होता है विषम मात्रिक, ठीक है। एक होता है विषम मात्रिक, ठीक है, विषम मात्रिक, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों याद रखिएगा सेम टू सेम दोस्तों यहां पर भी होता है, ये वर्णिक छंद में भी देखा जाता है, ठीक है। खैर ये सब बात की बातें हैं, इसको हटाइए अभी। पहले आप याद रखिएगा अनुष्टुप क्या होता है दोस्तों, एक छंद का माध्यम होता है, एक छंद का प्रकार है। आइए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा अवधि का निजी छंद क्या है, थोड़ा सा डिफिकल्ट सवाल, लीक से हटकर सवाल। जी हां दोस्तों, अवधि, अगर हम अवधि की बात करें तो अवधि का अवधि का निजी छंद दोस्तों किसे कहा जाता है, तो ध्यान दीजिएगा कभी भी ये सवाल आए ना तो याद रखेगा अवधि का संबंध अयोध्या से जोड़िएगा, और अयोध्या में माता सीता जी को अग्नि परीक्षा देनी पड़ी थी, अग्नि में वो जल गई थी, बर गई थी, तो बर से याद रखेगा बरवय, याद रखेगा बरवय। नहीं तो एक ऐसा सवाल है ना जो आपको याद नहीं होगा। क्या याद रखेंगे दोस्तों, तो अवधि का निजी छंद कौन सा है, बरवय याद रखेगा, ठीक है। चलिए अब हम लगे हाथ दोस्तों यहां पर नया क्या सीखते हैं, रोला के बारे में सीखते हैं, ठीक है। रोला में क्या होता है, तो रोला सेम एज किसके जैसे दोस्तों, सेम एज किसके जैसे होता है, सोरठा के जैसे होता है। और सोरठा में दोस्तों हमने क्या पढ़ा था, सोरठा में पढ़ा था कि ग्यारह तेरह मात्राओं पर यति होती, क्या होती है, ग्यारह तेरह पर क्या होती है दोस्तों, यति देखने को मिलती है, और कुल मात्राओं की संख्या कितनी होती है, चौबीस होती है, ठीक है। सेम टू सेम क्या होता है दोस्तों, रोला में होता है, यानी रोला में भी क्या देखने को मिलता है, ग्यारह तेरह पर यति देखने को मिलता है, और कुल मात्राओं की संख्या क्या हो जाता है दोस्तों, चौबीस मात्राएं होती हैं रोला में। सर ये तो बहुत आसान है, बहुत आसान है सर, आपने तो केवल एक ही तीर से ट्रिपल निशाना कर दिया, दोहा को याद कराया, दोहा में तेरह ग्यारह मात्राओं पर यति, वहां भी संख्या चौबीस। दोहा का ठीक उल्टा सोरठा बताया था, और सोरठा में जो होता है सेम टू सेम कॉन्सेप्ट कहां होता है दोस्तों, रोला में होता है। याद रखेगा सोरठा में जैसा होता है, जितने मात्राओं पर यति, कुल मात्राओं की संख्या एकदम वैसा ही दोस्तों कहां पर होता है, इस सोरठा में भी होता है, तो इसको भी याद रखेगा, ठीक है। अगर हम बरवे की बात करें, जैसे यहां पर तो बरवे दिया तो बरवे के बारे में याद रखें, ठीक है। बरवे में याद रखेगा बारह और सात मात्राओं पर यति होती है। क्या होता है दोस्तों, बारह और सात मात्राओं पर यति होती है, और बारह सात को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, बारह सात उन्नीस, यानी कुल मात्रा की संख्या यहां पर कितना होता है, तो याद रखिएगा उन्नीस मात्रा होता है, ठीक है। जनरली अभी तक हम लोग चौबीस मात्रा पे चल रहे थे, तेरह ग्यारह तेरह ग्यारह ग्यारह तेरह, तो चौबीस मात्रा बन के आ रहे थे, लेकिन इस बरवे में याद रखिएगा कुछ मात्राएं जल गई हैं। अग्नि परीक्षा देते समय कुछ मात्राएं जल गई, कितनी, पांच मात्राएं जल गई, तो चौबीस में से पांच माइनस करिएगा, बारहवें आ जाएगा उन्नीस मात्रा पर, ठीक है, उन्नीस मात्रा होगा। बारह और सात पर क्या होता है दोस्तों, यति होता है, बारह और सात पर यति होता है। इतना याद हुआ। इस सवाल में खाली आप रोला और बरवे पर ध्यान दीजिए। देखिए यार क्या होता है ना कि छंद पढ़ना पढ़ाना बड़ी बात नहीं, मैं फटाफट आऊं सारा एक्सप्लेन कर दूं, ठीक है, चला जाऊं, कोई मतलब नहीं। तीस सवाल जाते जाते बहुत सारी चीजें आपको याद हो जाएंगी, आप देखते चलिए धीरे धीरे याद हो रहा है ना। तो अभी हमको रोला, इस सवाल में रोला और बरवे दो चीजें आप एकदम अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। लिख रहा घनाक्षरी छंद है। घनाक्षरी छंद दोस्तों किस प्रकार का छंद है, लिख रहा मात्रिक है या वर्णिक या फिर आक्षरिक। देखिए आक्षरिक नाम का कोई छंद होता नहीं है। मैंने शुरू में बताया कि छंद के दो वैरायटी होते हैं, या तो मात्रिक छंद या तो वर्णिक छंद, ठीक है, तो इसको याद रखेगा। और घनाक्षरी किसके अंतर्गत आता है दोस्तों, घनाक्षरी वर्णिक छंद के अंतर्गत आता है, ठीक है। किसके अंतर्गत आता है, यह वर्णिक छंद के अंतर्गत आता है। अच्छा मैं आपको बता दूं, जब आप घनाक्षरी की बात करेंगे ना, जब आप किसकी बात करेंगे, घनाक्षरी की बात करेंगे, तो इसमें दो वैरायटी के आपको छंद देखने को मिलेंगे परीक्षा में। याद रखेगा जहां जहां घनाक्षरी देगा दो वैरायटी की चीजें देखने को मिलती हैं। एक मिलता है दोस्तों रूप घनाक्षरी, रूप घनाक्षरी, एक मिलता है देव घनाक्षरी, ठीक है। चलिए रूप घनाक्षरी और देव घनाक्षरी, एक एक लाइन हम लोग याद करेंगे, ठीक है। एक एक सवाल मैं ऐसे ऐसे दे रहा हूं ना कि धीरे धीरे आपको आ जाएगा। पहला मैंने क्या बताया, याद रखिएगा घनाक्षरी छंद किस प्रकार का छंद है, यह वर्णिक छंद का एग्जाम्पल है, समझ गए। दूसरी लाइन में मैंने क्या समझाया कि घनाक्षरी छंद दो भागों में पढ़ते हैं, एक रूप घनाक्षरी होता है, एक देव घनाक्षरी, रूप घनाक्षरी और देव घनाक्षरी, ठीक है। देखिए रूप घनाक्षरी में क्या होता है, रूप घनाक्षरी में वर्णों की संख्या होती है बत्तीस। कितने वर्ण होते हैं, कितनी मात्राएं होती हैं, बत्तीस। और जो देवता हो गया तो देवता कितने कोटि के होते हैं दोस्तों, तो हमारे देश में तैंतीस कोटि के देवता हैं, मतलब तैंतीस प्रकार, तैंतीस करोड़ नहीं, तैंतीस प्रकार के देवता। तो देवता से याद रखेगा तैंतीस, याद रहेगा ना, तो बत्तीस और तैंतीस, ठीक है। देव घनाक्षरी में तैंतीस मात्राएं होती हैं और रूप घनाक्षरी में बत्तीस मात्राएं होती है। कितने कितने पर यति होता है यह भी सवाल पूछ सकता है, तो याद रखें दोस्तों यहां टोटल मतलब जो चरण होते हैं चार चरण होते हैं, तो आठ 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 आठ, ठीक है, आठ चौका कितना हो गया दोस्तों, बत्तीस हो गया। यही चरण होता है, चार चरण आठ आठ मात्राओं को होता है, तो बत्तीस हो गए वर्ड, ठीक है, या बत्तीस मात्राएं। और यहाँ तैंतीस वाले में सर क्या हो जाता है, तो तैंतीस वाले में याद रखेगा आठ आठ दूना सोलह, आठ त्रिक चौबीस और आठ चौका बत्तीस, अंतिम में नौ हो जाता है, अंतिम में आठ की बजाय नौ हो जाता है। कोई दिक्कत यहां तक, कोई दिक्कत यहां तक कोई दिक्कत हो तो बताइए, आराम से आ रहा समझ में ना। तो याद रखेगा यहां पर क्या हो जाएगा, ये वर्डिक छंद हो जाएगा, और इस सवाल को भी आपको अच्छे से याद रखना, कोई दिक्कत नहीं ना। चलो आ जाओ, आ जाओ दोस्तों, अगले पे चलते हैं। लिख रहा निम्न में से कौन सा वर्डिक छंद है। अब आपसे पूछ दिया दोस्तों कि वर्डिक छंद है कौन सा। देखिए चलिए अब पहले एक काम करते हैं, इस सवाल को तोड़ने के लिए ना मैं कुछ अच्छा चीज आपको बता देता हूं, ठीक है, सुनिएगा। जब दोस्तों मात्रिक छंद के बारे में पढ़ते हैं तो शुरू में मैंने बताया कि मात्रिक छंद के कुल तीन वैरायटी, और फिर हम नीचे वर्डिक छंद में रख लेते हैं, ठीक है, नीचे वर्डिक छंद के बारे में एक ऐसा टेबल बनाता हूं ना कि मैक्सिमम चीजें कवर हो जाएं। सबसे पहले याद रखेगा मात्रिक छंद में क्या होता है दोस्तों, सममात्रिक छंद। क्या होता है, सममात्रिक छंद, ठीक है। दूसरे नंबर पे क्या याद रखेंगे दोस्तों, यहां पर हम रखेंगे अर्ध सममात्रिक को। किसके बारे में, अर्ध सममात्रिक के बारे में। और तीसरा वैरायटी मैंने क्या बताया था, विषम मात्रिक, ठीक है, विषम मात्रिक। यही तीन बातें थी, विषम मात्रिक छंद। अब देखिए सवाल आपसे क्या क्या पूछता है ना, वो एक बार मैं आपको सिखा दे रहा हूं। देखिए सबसे पहले याद रखेगा चौपाई को। किसको याद रखेगा, इसको सबसे अलग रखेगा। क्यों सर आपने चौपाई शुरू किया, चौपाई सबसे आसान चीज होता है, ठीक है, लेकिन दोहा सोरठा दोस्तों इसमें आते हैं, चौपाई ऊपर रहेगा, दोहा सोरठा इसमें आते हैं। जो आप जानते हैं पहले वो समझिए, ठीक है। चौपाई यहां, दोहा सोरठा यहां। इसके अलावा दोस्तों आपने सुना होगा गीतिका का नाम सुना होगा और हरि गीतिका का नाम सुना होगा। तो याद रखेगा गीतिका और हरि गीतिका दोस्तों कहां आते हैं, गीतिका हो गया, हरि गीतिका हो गया, ये सब आते हैं सममात्रिक छंद के अंतर्गत, ठीक है। और दोस्तों और इंपॉर्टेंट में क्या आता है, और इंपॉर्टेंट में रोला भी आता है। जी हां दोस्तों, रोला, चौपाई, ठीक है। देखिए हमने कहा था ना दोहा का ठीक उल्टा सोरठा होता है, लेकिन दोहा सोरठा दोनों ही दोस्तों सममात्रिक में रखे जाते हैं, ठीक है। रोला भी याद रखेगा, यहां आल्हा याद रखिएगा और सरसी याद रखेगा, ठीक है। कम से कम दोस्तों छह सात याद रखिए, ठीक है। क्या क्या बताया हमने, कहा सममात्रिक में चौपाई याद रखेगा, रोला याद रखेगा, आल्हा याद रखेगा, सरसी याद रखेगा, गीतिका याद रखेगा, हरि गीतिका याद रखेगा। इतना दोस्तों क्या होता है, यह सममात्रिक छंद होता है, एकदम प्योर चीज निकाल के आपको दे रहा हूं, ठीक है। अर्ध सममात्रिक में क्या होता है सर, तो दोहा होता है, सोरठा होता है, बरवय होता है, बरवय होता है। सर वही था बरवय जो जल गया था ना, यह अवधि का निजी छंद है ना, मात्रा उन्नीस है ना, बारह सात पर यति है ना, सब तो याद हो गया तुमको, काहे मजाक करते हो भाई, सब याद है, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। तो बरवय याद रखेगा और उल्लाला याद रखेगा, ठीक है, बरवय और उल्लाला याद रखेगा। जी हाँ, रोला यहां होता है और उल्लाला यहां पर होता है, ठीक है।
ये होता है दोस्तों अर्ध सममात्रिक छंद के अंतर्गत। फिर सर विषम मात्रिक के अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे, तो विषम मात्रिक के अंतर्गत केवल दो तीन याद रखेगा, एक कुंडलिया याद रखेगा, कुंडलिया याद रखेगा, एक छप्पा याद रखेगा, ठीक है, याद रहेगा, कुंडलिया और छप्पा याद रखेगा, ये मुख्य रूप से यही होते हैं, ठीक है। अब बचता है दोस्तों वर्णिक छंद, ठीक है। तो जो आपसे पूछ रहा है कि देखिए दोहा कहां चला गया, दोहा चला गया अर्ध सममात्रिक में, चौपाई चला गया सममात्रिक में, रोला चला गया सममात्रिक में, बचा क्या, बचा सवैया। क्या बचा दोस्तों, सवैया बचा। तो याद रखेगा दोस्तों ये सवैया कहां होता है, यहां होता है। इसके अलावा और क्या क्या होता है सुनते जाइएगा। इसके अलावा आपने सुना होगा इंद्र वज्रा के बारे में, आपने सुना होगा उपेंद्र वज्रा के बारे में, जी हां दोस्तों इंद्र वज्रा के बारे में सुना होगा, उपेंद्र वज्रा के बारे में सुना होगा, ठीक है। आपने सुना होगा त्रोटक के बारे में, जी हां दोस्तों त्रोटक या तोटक कहीं कहीं लिखा रहता है। आपने सुना होगा घनाक्षरी के बारे में, अब चाहे रूप घनाक्षरी की बात करिए चाहे देव घनाक्षरी की बात करिए। आपने सुना होगा मालिनी के बारे में, ठीक है, ठीक है, मालिनी के बारे में। आपने सुना होगा मत्त गयंद के बारे में, जी हां दोस्तों मत्त गयंद के बारे में, ठीक है। तो ये सभी किसके अंतर्गत आता है दोस्तों, ये सभी आता है वर्णिक छंद के अंतर्गत, ठीक है, ये वर्णिक छंद के अंतर्गत आता है। ये कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हुआ, समझ में आया, अच्छे से आ गया समझ में ना। Study91 की क्लास में अगर नितिन सर समझा ना पाए, वो भी हिंदी विषय को, ठीक है, तो फिर बेकार है सब कुछ, ठीक है। आइए बस मस्त होके पढ़ते चलिए, एक एक सवाल आपको याद करा दूंगा, ठीक है। लिख रहा है चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्रा कितनी है, देखो आप सिखाया हूं जो ना उसी को तुम बताओ, ठीक है। लिख रहा है चौपाई के पहले बताओ चौपाई में प्रत्येक चरण चरण होते कितने दोस्तों, तो हमने समझाया कि चौपाई में होता भैया चार चरण, कितना होता है, चार चरण। दूसरी चीज मात्राएं कितनी होती हैं, तो हमने कहा कि दोस्तों यहां प्रत्येक चरण में एक समान मात्रा रहती, सोलह मात्रा होता है, हर चरण में सोलह मात्रा, ठीक है। प्रत्येक में मात्राओं की संख्या कितनी होती है, सोलह। ये ग्यारह तेरह पंद्रह आपके सामने बेवकूफ बनाने के लिए लिख रहा। और एक चीज और जो मैंने बताया था कि भैया चौपाई जो होता है किसके अंतर्गत आता है, तो याद रखेगा सममात्रिक के अंतर्गत आता है, ये भी तो याद रखेगा, पॉइंट वाली बात है, ठीक है। सममात्रिक छंद के अंतर्गत आता है, सममात्रिक छंद के अंतर्गत, ठीक है, क्योंकि यह सवाल भी आपसे खूब पूछा जाता है परीक्षा में, तो याद रखिएगा इतनी बातें। इतनी बात अगर आप जाते हैं तो चौपाई में इसके बाहर कुछ है वह नहीं, ठीक है। चलो आ जाओ अगला सवाल देखो, लिख रहा है छप्पे में होते हैं। छप्पे में दोस्तों क्या होता है आपको बताना है, ठीक है। अच्छा इसके पहले दोस्तों हम लोगों ने छप्पे की चर्चा कहां पे किया था, तो आपको मैंने तो दोस्तों बताया था पीछे, अभी देखिए जो मैंने अभी ठीक इसके पीछे चर्चा किया, जहां पर मैंने सममात्रिक अर्धसममात्रिक के बारे में बताया, ठीक है, वहां पर मैंने छप्पे को रखा था विषम मात्रिक के अंतर्गत। किसके अंतर्गत रखा था, विषम विषम मात्रिक छंद के अंतर्गत रखा था, ठीक है। यह विषम मात्रिक छंद का एग्जाम्पल है, ठीक है, पहली बात। तो सर अभी तो आपने विषम मात्रिक छंद में और कुछ बताया नहीं। अच्छा विषम मात्रिक छंद में नितिन सर ने और क्या बताया था, तो नितिन सर ने कुंडलिया के बारे में बताया था कि कुंडलिया और छप्पय, ये दोनों क्या है? विषम मात्रिक छंद। एक खासियत बताएं छोटी सी, विषम मात्रिक छंद में जो भी आता है, चाहे कुंडलिया की बात करें चाहे छप्पय की बात करें, ये अकेले नहीं होते, ये पेयर के साथ होते हैं, इनके जोड़े के रूप में होते हैं। ये किसमें होते हैं दोस्तों? जोड़े के रूप में होते हैं। अगर मैं आपको बताऊं, शुरुआत करता हूं दोस्तों कुंडलिया से। अगर मैं आपको बताऊं कुंडलिया के बारे में तो याद रखिएगा कुंडलिया दो चीजों से मिलकर बनता है, दोहा और रोला से मिलकर बनता है। किससे किससे दोस्तों? दोहा और रोला से। बच्चे ये सोचते हैं ना कि मात्रा कितनी होती है। अरे यार एक बात बताओ, दोहा में कितनी मात्रा होती है? आप कहते हैं सर दोहा में आपने पढ़ाया कि तेरह ग्यारह पर यति होती है और मात्राओं की संख्या चौबीस होती है, ठीक है। आपने रोला में क्या बताया? तो रोला में आपने कहा था कि रोला सोरठा के जैसा होता है और सोरठा में ग्यारह तेरह पर यति होता है, तो रोला में भी ग्यारह तेरह पर यति होता है। इस प्रकार यहां भी कुल मात्राएं चौबीस। तो याद रखेगा इस कुंडलिया में चौबीस चौबीस मात्राएं होती है। समझ में आ गया? और चरण कितने होते हैं दोस्तों? तो कुंडलिया में होते हैं छह चरण। कितने होते हैं? छह चरण। छप्पय में भी याद रखेगा, छप्पय में भी दोस्तों कितने चरण होते हैं? छह चरण होते हैं। थोड़ा सा अंतर है, जो यहां दोहा है ना, वो दोहा की जगह यहां पर उल्लाला आ जाएगा। यानी याद रखेगा रोला, रोला धन उल्लाला। जी हां दोस्तों, रोला और उल्लाला के मिलने से क्या बनता है? छप्पय बनता है। क्या बनता है? छप्पय। अच्छा चलिए एक बात तो समझ में आ गया। क्या समझाया दोस्तों, थोड़ा क्लियर में लिख देता हूं। छप्पय का निर्माण कैसे होता है? छप्पय में छह चरण होते हैं। क्या क्या याद रखेंगे? छप्पय क्या होता है दोस्तों? पहले याद रखेगा छप्पय विषम मात्रिक छंद का अंतर्गत आता है। दूसरा लिखेगा इसमें छह चरण होते हैं। तीसरा क्या याद रखेंगे कि छप्पय का निर्माण रोला और उल्लाला से मिलकर बनता है, ठीक है। अब एक काम आप ही बता दो, रोला में कितने कितने परियति बताया था? कहा था ग्यारह तेरह परियति होती, मात्राओं की संख्या चौबीस होती, बताया था ना। तो याद रखेगा प्रथम जो हिस्सा होगा रोला में, याद रखेगा शुरुआत के, यानी प्रथम जो चार चरण होंगे, क्या याद रखेंगे, सुनिए ध्यान से, प्रथम चार चरण, क्योंकि टोटल छह चरण होते हैं, तो प्रथम चार चरण किसके होते हैं दोस्तों? रोला के रखे जाते हैं, ठीक है। और अंतिम दो चरण किसके होते हैं? अंतिम दो चरण किसके होते हैं? तो वो उल्लाला वाला रखा जाता है। अंतिम दो चरण किसका होता है? अंतिम दो चरण उल्लाला का होता है। तो यहां चौबीस मात्रा हो गया। सर उल्लाला किसमें आता है? तो उल्लाला याद रखेगा, उल्लाला अर्ध सममात्रिक छंद है। रोला, रोला भी, रोला दोस्तों सममात्रिक में आता है और उल्लाला किसमें आता है? अर्ध सममात्रिक छंद में आता है। और उल्लाला में दोस्तों पंद्रह तेरह पर यति होती है, पंद्रह तेरह, और पंद्रह तेरह को जोड़ देंगे तो मात्राओं की संख्या कितनी हो जाएगी? अट्ठाईस हो जाएगी। यानी अंतिम दो चरण में अट्ठाईस मात्राएं होती हैं यहां पर, और पहले चार चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं, ठीक है। कुल मात्राएं कितनी होती दोस्तों? तो जोड़ दीजिए, या फिर आप देखिए आपसे पूछा क्या था। सुनिए, एक चीज आपने सीखा ना कि रोला और उल्लाला के मिलने से क्या बनता है? छप्पय बनता है, ठीक है। यहां क्या कह रहा है? रोला करा प्रथम चार चरण रोला के और अंतिम दो चरण उल्लालक होते हैं, सही तो दे रहा है पहला वाला। दूसरे में लिख रहा है दो चरण उल्लालक के नहीं, दो चरण नहीं चार चरण उल्लालक होते हैं, पॉइंट गलत कर दिया। प्रथम चार चरण चौपाई के, चौपाई वाली कोई बात ही नहीं है, तो दो ऑप्शन आपके गलत हो गए, एक ही ऑप्शन सही बना, यानी ऑप्शन नंबर एक यहां पर आपका सही जवाब है। बोलिए मजा आया बढ़िया से, आ गया मजा। चलो आ जाओ आगे समझते हैं दोस्तों। बहुत इत्मीनान से इस चैप्टर को मैं पढ़ा रहा हूं, मुझे पता है बहुत दिनों से दोस्तों ये चैप्टर मैं पढ़ाने वाला था, लेकिन सोचा जब एकदम सुकून में आ जाऊंगा ना, हर चैप्टर पढ़ा के खाली हो जाऊंगा, तब मैं छंद चैप्टर को पढ़ाऊंगा, क्योंकि एक ऐसा चैप्टर है जिसको लेकर के बच्चों के मन में बड़ा संकोच रहता है कि यार इतना कठिन चैप्टर याद कैसे होगा। देखो अगर ये चैप्टर पढ़ के मजा आ रहा है ना, तो आप सोचो कि आज हमारा उनचासवां दिन है, ठीक है, आपको उनचासवें दिन मजा आ रहा है तो बाकी के अड़तालीस दिन आपने मजा क्यों नहीं लिया? नहीं लिया तो जाकर ले लीजिए, बाकी 48 दिनों का भी मजा आपको आना चाहिए ना। तो बाकी का 48 दिन में नितिन सर ने क्या पढ़ाया, ऐसे ही पढ़ाया जैसे अभी आपको याद हो रहा है ना, ऐसे ही मैंने पढ़ाया, कुछ अलग तरीके से नहीं पढ़ाया। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। अगला लिख रहा दोस्तों रामचरित मानस। देखिए रामचरित मानस का नाम आते सर अवधि का नाम याद आ गया, ठीक है। और अवधि का निजी छंद नितिन सर ने क्या बताया था, तो अवधि का निजी छंद नितिन सर ने कहा था कि बरवै होता है। कैसे? क्योंकि सीता जी को अग्नि परीक्षा देनी पड़ी थी और अग्नि में बरवै के कुछ मात्रा भी जल गए थे। कितनी मात्रा? पांच मात्रा जल गया, तो चौबीस माइनस पांच आ गया उन्नीस मात्रा, ठीक है। तो याद रखेगा बरवै में मात्राओं की संख्या उन्नीस होती है और याद रखेगा बारह और सात पर यति होती है, बारह और सात पर यति होती है। बोलो कितने आराम से याद हो गया, कौन कहता है याद नहीं होता। चलो इस बात को छोड़ते हैं, पढ़ते हैं क्वेश्चन का लिख रहा है। लिख रहा है रामचरितमानस नामक महाकाव्य की रचना शैली कैसी है, किस प्रकार की रचना है। तो इसमें दोस्तों मनसवी नहीं है, बरवै नहीं, इसमें दोस्तों कायदे से खाली दोहा चौपाई। आपके घर अगर रामायण हुआ होगा, रामचरितमानस का पाठ हुआ होगा, तो उसमें क्या है, दोहा चौपाई, दोहा चौपाई, यही तो भरा पड़ा है। तो याद रखेगा दोहा चौपाई सही जवाब है, काहे का इतना परेशान होना, ठीक है। अच्छा सर एक बात बता दीजिए, एक बार और बता दीजिए, दोहा में आपने क्या पढ़ाया था? दोहा में पढ़ाया था तेरह ग्यारह प्रयति बराबर कितना हो जाएगा, मात्राओं की संख्या चौबीस, ठीक है। सर चौपाई में क्या बताया था? चौपाई में बताया था कि प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती, फिक्स होता है इसमें, इसमें और कोई दिक्कत नहीं है, यति वति नहीं लेना, सोलह सोलह मात्राएं हर एक चरण में होता है, चार चरण की बात होती है, खत्म बात। आ गई बात समझ में? चलो आ जाओ आगे समझ में तो आगे बढ़ो फटाक से। लिख रहा है जिस छंद को कवि अपनी इच्छा अनुसार बढ़ा या घटा सकता है। जी हां दोस्तों, जिस कवि की जि, मतलब जिस छंद को बढ़ाया घटाया जा सकता है उसे क्या कहते हैं? लिख रहा है गेय छंद नहीं, गाने वाले छंद को गेय छंद कहते हैं, ठीक है। याद रखेगा जो गायन शैली में छंद होता है जिसे आप गा सकते हैं उसे गेय छंद कहते हैं। अकविता नहीं दोस्तों, याद रखेगा इसे केचुआ छंद कहा जाता है, ठीक है। और घनाक्षरी की बात करेंगे तो घनाक्षरी फिर से याद कर लीजिए, रूप घनाक्षरी हमने बताया था आपको, क्या बताया था? रूप घनाक्षरी बताया था और देव घनाक्षरी बताया था, ठीक है।
देव घनाक्षरी बताया था। याद करने का तरीका क्या बताया था? देवताओं की संख्या कितनी कोटि होती? तैंतीस। तो यहां पर याद रखेगा बत्तीस। और यहां पर यति कैसे याद रखेंगे? आठ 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 आठ। और यहां पर यति कैसे याद रखेंगे? आठ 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 नौ। ठीक है, यही बताया था ना। देखो कैसे चुटकी में याद हो रहा है, मजेदार याद हो रहा है ना। ठीक है, सब याद होगा। तो याद रखेगा जो बढ़ाया घटाया जा सकता है जिस छंद को, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं केचुआ छंद। बड़े वैरायटी के छंद होते हैं, याद रखेगा। लिख रहा है छंद को पढ़ते समय ठहराव की जो स्थिति होती है दोस्तों उसे क्या कहते हैं? ठहराव यानी रुकना जो पड़ता है, ठीक है, रुकना जो पड़ता है उस रुकने को हम नाम देते हैं यति। क्या बोलते हैं दोस्तों? उसे हम यति कहते हैं। क्या कहते हैं? यति कहते हैं। ठीक है, तो इसको याद रखेगा, यति हो जाएगा। यहां पर लिख रहा है छंद का सर्वप्रथम उल्लेख कहां हुआ? पहली बार दोस्तों छंद का उल्लेख कहां किया गया है? तो याद रखेगा छंद का उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में। वैसे छंद से संबंधित आचार्य दोस्तों कौन से हैं? कभी कभी परीक्षा में आता है सवाल, तो याद रखेगा छंद से संबंधित आचार्य का नाम क्या है? बताइए जल्दी से। छंद से संबंधित आचार्य का नाम है पिंगल मुनि। क्या नाम है दोस्तों? पिंगल मुनि। जी हाँ दोस्तों, पिंगल मुनि। पिंगल मुनि ने छंद शास्त्र की रचना किया था। उसी तरह से रस के आचार्य कौन कहे जाते हैं दोस्तों? तो रस वाला जब चैप्टर पढ़ा होगा आपने तो आपने पढ़ा होगा दोस्तों भरत मुनि के बारे में। किसके बारे में? भरत मुनि के बारे में। तो कंफ्यूज मत होएगा, सब याद रखिएगा। ठीक है, तो यहां याद रखेंगे ऋग्वेद में पहली बार दोस्तों छंदों का उल्लेख किया गया है। ठीक है, आगे बढ़िए। लिख रहा है सरसी छंद में होता है। सरसी दोस्तों पीछे भी मैंने सरसी का नाम लिया था, अगर आपको याद हो तो ठीक है, नहीं याद हो तो आपको याद दिला दूं मैं। ठीक है, सरसी छंद कहां बताया दोस्तों? सरसी छंद मैंने बताया था कि यह सममात्रिक छंद होता है। क्या होता है दोस्तों? यह सममात्रिक छंद के अंतर्गत आता है। अच्छा चलो एक बार ये बता दो, सरसी के अलावा सममात्रिक छंद में और कौन कौन से आते हैं? तो सममात्रिक मैंने क्या बताया था? सबसे पहले तो आपको क्या बताया था दोस्तों? चौपाई बताया था। पहले नंबर पर क्या लिखा था मैंने? चौपाई लिखा था कि भैया चौपाई को याद रखेगा। फिर मैंने दोस्तों रोला लिखा था, ठीक है, इंपॉर्टेंट में। फिर मैंने आल्हा लिखा था, आल्हा भी लिखा था। और हमने क्या लिखा था दोस्तों? सरसी लिखा था। लिखा था कि नहीं ये सब आ, याद है कि भूल जा रहे हो? ठीक है, भूलिए मत। ये सब चीजें दोस्तों कहां था याद रखेगा, इसके अंतर्गत हम लोगों ने रखा सममात्रिक छंद के अंतर्गत रखा, रखा गया था। दो और रखे गए थे, एक गीतिका रखा गया था और एक हरि गीतिका को, ठीक है, गीतिका और हरि गीतिका को भी रखा गया था। ठीक है, तो इसको भी याद रखेगा, अच्छा सवाल हो जाएगा। ये तो फिलहाल हो गया सममात्रिक, इसमें सरसी की बात हो रही। सुनिए, सरसी में लिख रहा दोस्तों, सरसी छंद में मात्राओं की संख्या होती कितनी है तो ये बताइए। अब यहां पर दोस्तों अलग अलग हमने पढ़ा, यहां अगर हम सरसी की बात करें तो सरसी में सत्ताईस मात्राएं होती हैं। ठीक है, पहले याद रखिए दोस्तों, सरसी में मात्राएं कितनी होती हैं, तो कुल मात्राओं की संख्या होती है सत्ताईस, सत्ताईस मात्राएं होती हैं। ठीक है, तो यहां पर देखिए क्या दे रहा है। ठीक है, अब देखिए अट्ठाईस वाला तो पहले कट कर दीजिए, सत्ताईस मात्रा रखिए। सत्ताईस मात्रा के बाद क्या होता है दोस्तों, याद रखिएगा सोलह ग्यारह पर यति होती है, सोलह ग्यारह पर यति, यति मतलब थोड़ा सा रुकना पड़ता है। तो यहां भी सोलह ग्यारह दिया और यहां भी सोलह ग्यारह दिया है। अब क्या किया जाए, याद रखिएगा इसकी पहचान सरसी की एक इंपॉर्टेंट पहचान ये होती है कि पहले गुरु वर्ण आता है, बाद में लघु वर्ण आता है। गुरु वर्ण पहले आता है, फिर लघु वर्ण आता है, ठीक है, लघु वर्ण, ठीक है। इसका मतलब क्या है, मात्रा, पहले गुरु मात्रा। गुरु मात्रा कैसे लिखा जाता है, तो याद रखिए, देखिए गुरु मात्रा जहां दो मात्राएं होती है उसे गुरु कहते हैं। लघु मात्रा किसे कहते हैं, जहां एक मात्रा होता है उसे लघु कहते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखेगा, ये हो जाएगा। जैसे अगर लिखा है सरसी, मैं कह दूं सरसी में मात्रा कितनी है, तो क्या बताएंगे, देखिए स छोटा मात्रा है, एक मात्रा है, र में एक मात्रा है, और सरसी में जो बड़ी लग गया डबल मात्रा हो गया, तो ये हो गया सरसी। तो देखिए कैसा कोड बन गया, इस तरह से लिख देंगे तो सरसी हो जाएगा, ठीक है। यानी यहां सरसी में कुल चार मात्राएं हैं। ये होता है पहचान करने का तरीका, ठीक है। तो याद रखिएगा कुल मात्राओं की संख्या 27 है, 16 11 पर यति दीजिएगा। पहचान गुरु पहले आएगा, लघु बाद में आएगा। यह पहचान है तो देखिए यहां लघु गुरु दिया है और यह गलत दे दिया, ठीक है। यानी सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर दोस्तों इस जवाब, इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। ये आपने देख लिया। चलो आ जाओ आगे। लिख रहा वह सममात्रिक छंद। बताओ भैया, हम बहुत अच्छे सममात्रिक छंद पढ़े हैं जिसके प्रत्येक चरण में 24-24 मात्राएं हो तथा 11-13 पर यति हो। तो दोस्तों एक, एक, एक बात बताओ, देखो अगर हम सोरठा की बात करें, ठीक है, तो देखो अब मैंने देखो रोला की बात करें तो, तो रोला क्या होता है दोस्तों, यह सममात्रिक छंद होता है, सममात्रिक छंद होता है। जबकि सोरठा क्या होता है, सोरठा जो है दोस्तों यह अर्ध, सोरठा क्या होता है, यह अर्ध सममात्रिक छंद होता है। क्या होता है, यह अर्ध सममात्रिक छंद होता है। वैसे हम अगर हम इसकी बात करेंगे तो यहां भी 24 मात्रा है, इसकी बात करेंगे यहां भी 24 मात्रा है, इसमें भी दोस्तों 11 13 पर यति है, 11 13 पर यति होता है, और यहां पर भी दोस्तों 11 13 पर यति होता है। लेकिन आपको पहले ही पूछ दिया है, क्या पूछ दिया है, सममात्रिक छंद। ये तो अर्ध सममात्रिक, तो सोरठा तो जवाब होगा नहीं। सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों, रोला। इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, रोला जो है दोस्तों आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसको आप याद रखिएगा। समझ में आ रहा है ना? चलो इसको ध्यान से एक एक पढ़ते चलो, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। लिख रहा है जिस छंद के प्रथम तथा तृतीय चरण में 12 मात्राएं, ठीक है, पहले क्या होगा 12 मात्रा और द्वितीय और चतुर्थ चरण में 7 मात्राएं। तो 12 और 7 मात्राओं पर यति दोस्तों कहां देखने को मिला था, मैंने कहा था दोस्तों कि 12 7 कितना हो जाएगा, यानी मात्राओं की संख्या 19, और 19 कहां पड़ा था, जहां मात्राएं जल गई थी, यानी बरवै छंद में बताया था आपको। किसमें बताया था, यह बरवै छंद में बताया था जहां मात्राएं जल गई थी। तो उत्तर क्या हो जाएगा यहां पर, बरवै छंद हो जाएगा। रोला को फिर से याद रखिएगा, ग्यारह तेरह पर यति दे करके चौबीस मात्राएं होती हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा। मालिनी और इंद्रवज्रा को साइड में रखिए। मालिनी और इंद्रवज्रा क्या है दोस्तों, यह वर्णिक छंद के अंतर्गत आता है। किसमें आएंगे, यह वर्णिक छंद में आता है। और इंद्रवज्रा, उपेंद्र वज्रा, ये सब भी किसमें आते हैं दोस्तों, यह भी वर्णिक छंद में आते हैं। तो अभी आपको क्या याद रखना है, इस सवाल का सही जवाब क्या होगा, बरवै हो जाएगा। बरवै आपका राइट आंसर। समझ में आया ना? चलो आ जाओ।
और आगे बढ़ते हैं, अगला सुनिए, कह रहा है कि किस छंद के प्रथम और अंतिम शब्द एक से होते हैं। जी हाँ दोस्तों, कौन सा छंद होता है इसमें पहला और अंतिम एक होता है? दोहा में तेरह ग्यारह पर यति, मात्राओं की संख्या चौबीस, सोरठा में ग्यारह तेरह पर यति, मात्राओं की संख्या चौबीस, रोला में क्या होता है दोस्तों ग्यारह तेरह पर यति, मात्राओं की संख्या चौबीस। कुंडलिया एक ऐसा होता है दोस्तों, याद रखेगा, कुंडलिया यह प्रथम और अंतिम सेम होता है, प्रथम प्लस अंतिम शब्द एक ही होता है, एक तो ये भी याद रखेगा। दूसरा और क्या याद रखेंगे दोस्तों कुंडलिया के बारे में, तो कुंडलिया के बारे में जो मैंने आपको पीछे पढ़ाया है वो ये पढ़ाया है कि कुंडलिया क्या होता है, यह विषम मात्रिक छंद है। क्या है दोस्तों, यह विषम मात्रिक छंद के अंतर्गत आता है। और कुंडलिया का निर्माण दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, एक दोहा और दूसरा रोला। जी हाँ दोस्तों, दोहा दोहा प्लस रोला को मिलाने से क्या बनता है, याद रखिएगा कुंडलिया बनता है। जी हाँ दोस्तों, दोहा और रोला, दोहा में क्या करते हैं तो तेईस ग्यारह परियति, रोला में क्या करते हैं ग्यारह तेरह परियति, मात्राओं की संख्या चौबीस, मात्राओं की संख्या चौबीस, ठीक है। तो याद रखिएगा ये पहचान होता है। फिलहाल सबसे अच्छा पहचान है कि पहला शब्द और अंतिम शब्द एक जहां हो जाए, पहचान जाइए कि वहां क्या है, कुंडलिया है। एकदम मान के चलिए कि वहां पर क्या होता है, कुंडलिया होता है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, Study91 के प्लेटफॉर्म से कई सारे विषय के फाउंडेशन बैच लॉन्च हुए, उसमें हिंदी इंडिविजुअल दोस्तों हमारा टॉप सेलिंग बैच है और हिंदी की अब तो किताब भी आ गई। देखिए अगर Study91 के आप स्टूडेंट हैं और आपके पास हिंदी की किताब नहीं, पांच सौ पेज की किताब है भाई, पांच सौ पेज की किताब नहीं है तो फिर हिंदी पढ़ना व्यर्थ है। कम से कम दोस्तों Study91 की क्लास लेते तो एक किताब जरूर रखिए। पांच हजार सवाल प्रैक्टिस के लिए दिया गया है। आज मैं यहां तीस सवाल बता दिया, क्या आप महानता हासिल कर लिए दोस्तों? इस किताब को खरीदिए, पांच हजार सवाल मिलेगा, मजा आ जाएगा, ठीक है। बार बार कह रहा हूं कि प्लेटफॉर्म से ये परचेज कीजिए, हर जगह अवेलेबल है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सुनिए आगे देखिए, लिख रहा है छंद से संबंधित गणों की सही संख्या क्या है। जी हां दोस्तों, तो जब हम गणों के बारे में पढ़ते हैं तो याद रखिएगा छंद में गणों की संख्या कितनी बताई गई दोस्तों, गणों की संख्या बताई गई आठ, ठीक है। वैसे सही बारे में बताऊं तो मुझे कभी गण ना याद नहीं हुए, ठीक है, लेकिन मैंने कुछ ट्रिक रखा हुआ दोस्तों, ठीक है, उस ट्रिक के माध्यम से मैं आपको बता सकता हूं कि गणों की संख्या आठ कैसे होता है। बहुत आसान दोस्तों इसका ट्रिक होता है, बहुत मतलब बहुत आसान ट्रिक है, ठीक है। चलिए मैं आपको एक एक चीजें समझा देता हूं, सुनिएगा ध्यान से, नहीं तो आपको स्किप करेंगे, ठीक है, और स्किप होगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। बहुत ध्यान से पढ़िएगा जो चीजें मैं आपको समझाने चल रहा हूं, ठीक है। तरीका पहले सुनिए, याद करने का तरीका क्या होता है, बहुत ध्यान से दिमाग पे डालिएगा, ठीक है। पहले लिखिएगा यम, क्या लिखेगा, यम लिख सकते हैं ना, यम माने यमराज हो गया, जी हाँ दोस्तों यम। फिर लिखिएगा तर, यम तर, यम यमराज तर माने तेरह, ठीक है। फिर लिखिएगा ज भ र स, ज भ र स, यमतर जभरस, यमतर जबरस, ठीक है। अब देखिए गण नहीं इसके बाद में लगा दीजिएगा, जैसे अगर यह लिखा है ना तो य गण क्या हो जाएगा दोस्तों, यगण। फिर म लिखा है ना तो क्या हो जाएगा, मगण, ठीक है, यगण यगड़ मगड़, जी हाँ दोस्तों यगड़ मगड़ तगड़ रगड़, तगड़ रगड़, ठीक है, ये बना आपका। और फिर जभ स, जभ रस रखा था, ज भ र स, ठीक है, ज, यमतर जभ रस, ठीक है, जभ रस, ठीक है। अच्छा एक चीज और देखिए, यमतर तो कर लिया, लेकिन जब ज भ न स करिए, ज भ न स, ज भ र स नहीं, ज भ, क्योंकि र र दो बार आ जाएगा ना, ज भ न स, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ देखिए जगड़ हो जाएगा, यहाँ भगड़ हो जाएगा, यहाँ नगड़ हो जाएगा, यहाँ सगड़ हो जाएगा, ठीक है। ये याद करने का तरीका होता है यमतर ज भ न स, यमतर ज भ न स, ये होता है गणों की कुल आठ संख्या होती है। मुझे मुझे मात्रा निकालना आता है, लेकिन मैं कभी गणों का प्रयोग करके मात्रा नहीं निकाल पाया, ठीक है। होता है, सबका अपना अपना तरीका होता है, तो इसको याद रखेंगे, बहुत आसान है, बहुत कठिन नहीं है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। लिख रहा है छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं, तो पहले ही बता चुका हूं दोस्तों, विराम को यति कहा जाता है, ठीक है। विराम को क्या कहते हैं, विराम को यति कहा जाता है। लिख रहा है निम्नलिखित में से कौन सा छंद का प्रकार नहीं है, छंद का प्रकार कौन सा नहीं दोस्तों, तो दृष्टांत कोई छंद का प्रकार नहीं। दृष्टांत क्या है दोस्तों, दृष्टांत अलंकार का नाम है, ठीक है। बाकी चौपाई छंद है, दोहा सोरठा छंद है। दोहा सोरठा की बात करेंगे तो यह अर्ध सममात्रिक छंद है। क्या है दोस्तों, अर्ध सम मात्रिक सममात्रिक छंद है। और चौपाई की बात करेंगे तो चौपाई जो दोस्तों ये सममात्रिक छंद है, ठीक है, यह सममात्रिक छंद के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, समझ में आ रहा है ना। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक आपका सही जवाब हो जाएगा। और आगे चलिए, लिख रहा है जिस छंद में चार चरण और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती, बीसों बार आपको पढ़ा चुका हूं दोस्तों, वो क्या कहलाता है, वो चौपाई कहलाता है। दोहा में आपने क्या पढ़ा, तेरह ग्यारह पर यति, तेरह ग्यारह पर यति, मात्राओं की संख्या चौबीस, ठीक है। सोरठा में क्या पढ़ा है, ग्यारह तेरह पर यति, ग्यारह तेरह पर यति, मात्राओं की संख्या चौबीस, ठीक है। रोला में क्या पढ़ा है, ग्यारह तेरह पर यति, या ग्यारह तेरह पर यति और मात्राओं की संख्या चौबीस, ठीक है। चौपाई में क्या पढ़ा, प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं, प्रत्येक में प्रत्येक में सोलह मात्राएं पढ़ा, ठीक है। ये हो गया, और यही आपसे पूछ भी रहा, तो सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। लिख रहा है किस छंद में छब्बीस मात्राएं होती हैं। जी हां दोस्तों, छब्बीस मात्राएं होती हैं और चौदह बारह पर दोस्तों यति होती है, ठीक है। तो बताइए किसमें होता है दोस्तों, लिख रहा है वीर, वीर छंद कुछ नहीं दोस्तों, छब्बीस छंद में नहीं बचा दोस्तों सोरठा और गीतिका। तो सोरठा में क्या पढ़ा दोस्तों, सोरठा में ग्यारह तेरह पर यति दे दिया, ग्यारह तेरह पर यति देकर कहां पहुंच गए, मात्राओं की संख्या आपने बता दिया कि मात्राओं की संख्या सर चौबीस हो जाती है। और बचा क्या दोस्तों, बचा आपके पास गीतिका। तो गीतिका ही वह है दोस्तों जिसमें मात्राओं की संख्या कितनी होती है, छब्बीस होती है। जी हां दोस्तों, गीतिका में मात्राओं की संख्या छब्बीस। और गीतिका होता क्या दोस्तों, याद रखिएगा यह सममात्रिक छंद में आता है। किसमें आता है, सममात्रिक छंद। चलिए एक काम करते हैं, पढ़ ही लेते हैं, ठीक है। याद रखिएगा एक होता है गीतिका, एक होता है हरि गीतिका।
अच्छा एक बात बता दो, गीतिका बड़ा है कि हरि गीतिका बड़ा है? ठीक है, आप कहेंगे सर हरि गीतिका बड़ा है, क्योंकि गीतिका तो तीन शब्द यहाँ, मतलब तीन अक्षर यहाँ पर है मात्रा सहित, यहाँ तो पांच अक्षर है, ठीक है, तो ये बड़ा है। अच्छा एक पढ़ा यहाँ पर मात्राओं की संख्या चौबीस ना, यहाँ मात्राओं की संख्या अट्ठाईस होती, कोई दिक्कत? अगर मैं इस तरह से बता दूं तो कोई दिक्कत नहीं? दिक्कत सर अब तो याद हो गया, गीतिका और कहानी होती है। अच्छा इसमें दोस्तों हमने क्या पढ़ा, चौ पढ़ा एक लाइन देखिए लिखा चौदह बारह पर यति, ठीक है। गीतिका में यति कितने पर मिलती दोस्तों, तो याद रखेगा चौदह बारह पर यति, यति मतलब रुकना यानी विराम, चौदह बारह पर यति मिलता है। वहीं अगर आप हरि गीतिका होंगे तो यहाँ चौदह बारह पे ना मिलके फिर आपको सोलह बारह पर यति मिलेगा। क्या मिलेगा? सोलह बारह पर यति मिलेगा। एक और याद हो गया आपके पास, ये गीतिका हरि गीतिका भी लगे हाथ याद कर लीजिएगा, चौबीस और अट्ठाईस याद रखेगा। नॉर्मल चौबीस मात्राएं होती हैं हर जगह, लेकिन तेरह ग्यारह होती है। यहाँ पर चौदह बारह पर यति देखने को मिलता है गीतिका में, और यहाँ सोलह बारह पर यति देखने को मिलता है कहां पर, अट्ठाईस में, ठीक है, जो हरि गीतिका में होता है। इन दोनों को जोड़ेंगे ना तो मात्रा वही आ जाएगा, अट्ठाईस ही आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं ना? चलो बढ़िया, और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला सवाल देखिए, लिख रहा है गीतिका छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, बता तो दिया। देखिए गीतिका में हमने दो बात बताया, ऐसे मत पढ़िए, सुनिए। गीति कितनी बातें याद रखना है, गीतिका याद रखिएगा, एक हरि गीतिका याद रखिएगा, ठीक है, गीतिका और हरि गीतिका, और ये दोनों क्या होता है दोस्तों, ये दोनों सममात्रिक में है, ठीक है, सममात्रिक में हो गया, यह भी सममात्रिक है, यह भी सममात्रिक है, ठीक है। गीतिका में आपने पढ़ा कुल मात्राओं की संख्या चौबीस, हरि गीतिका में आपने पढ़ा कुल मात्राओं की संख्या छब्बीस। यहां पर आपने पढ़ा दोस्तों जो आपने तेरह बारह पे यति करते हैं वो आपने पढ़ा चौदह बारह पर यति, ठीक है, क्यों नहीं, ठीक है, सुनिए चौ चौबीस, देखिए अब निकालना सीखे, जैसे चौबीस है ना, अब अंतिम में तो बारह था तो बारह निकाल देंगे। एक मिनट एक मिनट, कुछ गलत लिखा क्या मैं यहाँ पे, एक सेकंड, चौदह बारह पर यति, सॉरी सॉरी, याद रखें दोस्तों ये मैं चौबीस लिख दिया ना, या छब्बीस होगा भाई, मैं कहूँ कुछ तो गड़बड़ नजर आ रहा है मुझे, ठीक है, ये छब्बीस होगा, छब्बीस दो अट्ठाईस होगा, ठीक है, इसको सही कर लीजिएगा, वही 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 मिस्टेक पकड़ में आनी चाहिए, ठीक है, सुनिएगा ध्यान से, यहाँ छब्बीस मात्रा, यहाँ अट्ठाईस मात्रा है, तो याद रखिएगा चौदह बारह पर यति, तभी जोड़ रहा हूं तो मैं कहूं बारह बारह चौबीस हो जाता है, ये मात्रा भी बदल भाई मिलना चाहिए ना, ये दोनों जोड़ेंगे तो ये आना चाहिए, ठीक है, तो चौदह बारह पर यति। वहीं दोस्तों हरि गीतिका में क्या हो जाता है, ये सोलह बारह हो जाता है, तो सोलह बारह जोड़ेंगे तो हरि गीतिका में संख्या क्या हो जाएगी, अट्ठाईस हो जाएगी, ये आना चाहिए, ठीक है, तो याद रखिएगा। ये क्या पूछा दोस्तों, प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, ये गलत दे दिया, प्रत्येक चरण में मात्रा थोड़ी होती है, ठीक है भाई, चौदह बारह पर यति होती है, तो चौ, अच्छा दो चौदह बारह जोड़ दिए छब्बीस हो जाएगा, चौबीस होगा नहीं, सोलह होगा नहीं, ग्यारह होगा नहीं, छब्बीस हो जाएगा, छब्बीस, ठीक है, यति वाला नहीं, ये पूरा एक लाइन पूछ रहा है, एक लाइन, ठीक है, तो याद रखिएगा एक लाइन में कुल छब्बीस मात्राएं होती हैं, इसे आप याद रखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। चलो आ जाओ आगे बढ़ते हैं। अगला लिख रहा है दोस्तों चौपाई में कितने चरण होते हैं, अरे बीसों बार पढ़ा दिया भाई। चौपाई में पहली बात बताया कि याद रखेगा चौपाई सममात्रिक के अंतर्गत आता है। दूसरी बात याद रखेगा, चौपाई में चार चरण होता है। तीसरी बात याद रखेगा, प्रत्येक चरण में सोलह मात्रा होता है, प्रत्येक प्रत्येक चरण में सोलह मात्रा होता है, याद रखेगा, ठीक है। यहां क्या हो जाएगा, सोलह आपका सही उत्तर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं ना। बस ये तीन लाइन, यही यही क्रीम है दोस्तों, इस सवाल का यही क्रीम जवाब है। आगे देखिए, लिख रहा है छंद शास्त्र के आदि प्रणेता कौन थे। आदि प्रणेता का मतलब है उसका जन्मदाता, तो छंद शास्त्र के जन्मदाता कौन है, पीछे बताया दोस्तों मैंने पिंगल ऋषि के बारे में। पिंगल मुनि याद रखेगा छंद शास्त्र के प्रणेता है, छंद के ऊपर सबसे पहली किताब लिखा था। और एक चीज और बताया था पहले, पीछे आपने पढ़ा कि छंद का प्रथम उल्लेख कहां से मिलता है देखने को, तो आपने पढ़ा था छंद का उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में। कहां मिलता है दोस्तों, ऋग्वेद में मिलता है, तो इसको भी याद रखेगा लगे हाथ, ठीक है। और आगे बढ़िए, लिख रहा कुंडलिया छंद, ठीक है, तो पढ़ाया हूं आपको, याद रखेगा कुंडलिया छंद दोस्तों किसके अंतर्गत आता है, तो याद रखेगा विषम मात्रिक छंद है। क्या है यह, विषम मात्रिक छंद होता है। पहली बात करा यह किन दो छंदों से मिलकर बनता है, तो याद रखेगा यह मिलकर बनता है दोस्तों, याद रखेगा दोहा प्लस रोला से, दोहा और रोला से मिलकर बनता है, ठीक है। तो क्या लिखा दोस्तों, सोरठा और रोला नहीं होता है, दोहा रोला होता है, दोहा चौपाई नहीं, दोहा सोरठा नहीं, ठीक है। किससे किससे, दोहा और रोला से मिलकर बनता है। उसी तरह से एक और याद रखेगा, छप्पय किससे मिलकर बनता है, ठीक है, छप्पय, यह भी दोस्तों विषम मात्रिक छंद है, यह भी क्या है, यह भी विषम मात्रिक छंद होता है। और यह किससे मिलकर बनता है दोस्तों, तो याद रखेगा, अच्छा कुंडलिया के खासियत और भी याद रखेगा, प्रथम और अंतिम शब्द समान होता है, प्रथम प्लस अंतिम शब्द, अंतिम शब्द समान, ठीक है, अंतिम शब्द क्या होता है, समान होता है। ये तो एकदम स्पेशल तरीके से याद करेगा, नहीं तो भूल भी जाएंगे आप, ठीक है। अच्छा छप्पे में क्या होता है दोस्तों, छप्पे रोला और उल्लाला से मिलकर बनता है। किससे बनता है, रोला और उल्लाला से मिलकर बनता है, ठीक है, तो इसे भी याद रखेगा, ठीक है। समझ में आ गया ना, दोनों विषम मात्रिक में आते हैं। तो फिलहाल जो सही जवाब है ये क्या बन जाएगा, ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर हो जाएगा। लिख रहा है कुंडलिया छंद में कितने चरण होते हैं, बताया तो कुंडलिया छंद में छह चरण होते हैं, और छह चरण कहां कहां होते हैं, कुंडलिया छंद में भी दोस्तों छह चरण देखने को मिलता है, और छप्पे छंद जो होता है दोस्तों, छप्पे छंद ये भी याद रखेगा, इसमें भी छह चरण मिलता है, ठीक है। कुंडलिया का निर्माण कैसे होता है, तो याद रखेगा दोहा और रोला को मिलाकर के होता है, और छप्पे का निर्माण कैसे होता है, तो याद रखेगा रोला और किससे होता है दोस्तों, छप्पे का रोला और उल्लाला से होता है, ठीक है, रोला और उल्लाला से होता है, ठीक है। बात आ गई समझ में, सब रटा दूंगा, सब एकदम कसम खा के आया हूं कि बच्चों के दिमाग में ना एक एक बातें डाल देनी है, ठीक है। लिख रहा दोहा छंद में कितने चरण होते हैं, भाई सब पूछो, दोहा छंद में कितने चरण होते हैं, चार चरण होते हैं, और तेरह ग्यारह पर क्या होता है दोस्तों, तेरह ग्यारह पर यति होता है। मात्राओं की कुल संख्या कितना होता है, चौबीस होता है। दोहा का उल्टा क्या होता है, सोरठा होता है, ठीक है, याद रखेगा परीक्षा में ना बार बार सवाल आता है, दोहा का उल्टा क्या होता है, सोरठा, या सोरठा का उल्टा क्या होता है, दोहा, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, लिख रहा दोहा में कितनी मात्राएं होती, बता तो दिया भैया, दोहा में वही तेरह ग्यारह पर यति दे दो, मात्रा को जोड़ दो, मिल जाएगा। चौबीस मात्राएं होती हैं तो चौबीस मात्रा कर लीजिएगा, छब्बीस अट्ठाईस तीस मत करिएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, चौबीस मात्रा हो जाएगा। और आगे चलिए, लिख रहा है किस छंद में चार से अधिक चरण होते हैं, ठीक है, चार से अधिक चरण किसमें होते हैं दोस्तों, तो याद रखिएगा रोला में तो दोस्तों आपका चार चरण होता है, रोला में कितने चरण होते हैं, चार चरण होते हैं। ग्यारह तेरह पर यति होती है, ग्यारह तेरह पर यति होती है, कुल मात्राओं की संख्या चौबीस होती है। बरवे में भी दोस्तों याद रखिएगा चार चरण होते हैं, बारह सात पर यति होती है, बारह सात पर यति होती है, और बारह सात कुछ जल गए थे, उन्नीस बचे हैं, ठीक है। छप्पा याद रखेगा, छप्पे का निर्माण रोला प्लस उल्लाला से होता है, ठीक है, रोला प्लस उल्लाला से होता है, तो यही हो जाएगा दोस्तों छह चरण वाला। सोरठा में क्या होता है, ग्यारह तेरह पर यति होती है और कुल मात्राओं की संख्या क्या होती है, चौबीस होती है। तो सही उत्तर क्या आ जाएगा, याद रखिएगा छप्पे और कुंडलिया दो ऐसे हैं जिसमें छह चरण पाए जाते हैं और ये विषम मात्रिक छंद के एग्जाम्पल कहे जाते हैं। लिख रहा है छंद शास्त्र के प्रणेता आचार्य माने जाते हैं, कौन माने जाते हैं दोस्तों, तो पिंगल मुनि को दोस्तों क्या माना जाता है, यह छंद शास्त्र के आचार्य कहे जाते हैं, ठीक है। एक सवाल और देखिए, इनमें से कौन सी छंद शास्त्र की प्रथम पुस्तक है, छंद शास्त्र की पहली पुस्तक कौन सी है दोस्तों, तो लिख रहा है काव्य प्रकाश, रस, छंद सूत्र, रसिक प्रिया, छंद प्रभाकर। तो याद रखेगा छंद सूत्र, याद रखेगा यह आचार्य पिंगल मुनि के द्वारा लिखा गया, आचार्य पिंगल मुनि के द्वारा दोस्तों यह किताब लिखा गया, ठीक है। अच्छा, काव्य प्रकाश की रचना और रसिक प्रिया की रचना दोस्तों किसने किया, तो रसिक प्रिया के रचनाकार कौन दोस्तों, केशव दास जी है। पढ़ाई होगा आपने, पढ़ा है कि नहीं, जी हाँ, तो याद रखेगा रसिक प्रिया के रचनाकार कौन है दोस्तों, केशव दास जी हैं, ठीक है। उसी तरह से Chhand प्रभाकर की रचना कौन है, तो जगन्नाथ प्रसाद जी हैं। कौन है, जगन्नाथ जगन्नाथ प्रसाद जी। एक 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 सवाल तो आप भी बता दो ना, बताओ काव्य प्रकाश दोस्तों किसकी रचना, बहुत ध्यान से सोच समझ के बताना, काव्य प्रकाश किसकी रचना, बहुत आराम से बताओ, ठीक है। ये आ, अक्सर करके दोस्तों आपको मिलेगा छंद पर कई सारी टीकाएं इन्होंने लिखा है, या फिर अलंकार में कई बार सुने होंगे आचार्य मम्मट के बारे में, किसके बारे में, आचार्य मम्मट के बारे में पढ़ा होगा आपने, मम्मट, ठीक है, याद रखेगा ये मम्मट की रचना है दोस्तों काव्य प्रकाश, ठीक है। तो इस सब चीजों को याद रखेगा। फिलहाल जो सही जवाब है वो छंद सूत्र है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर दो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से छंद जैसे विशाल टॉपिक को जिसमें बच्चों को सबसे ज्यादा भय लगता है वो ऐसे चुटकी में समाप्त हो गया। चलो समाप्त होना अपनी जगह है, कितने ऐसे बच्चे जिन्हें याद भी हो गया, याद हुआ कि नहीं कुछ, ठीक है, याद हुआ हो तो आप सभी से एक निवेदन है, ठीक है, दिल खोल करके दोस्तों वीडियो को लाइक करिए, चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, एक बार चेक करिए कि चैनल को आपने सब्सक्राइब किया कि नहीं। और कसम है Nitin Sir की, अगर पीछे के वीडियोज आपने नहीं देखे तो जाके देख लीजिए, आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है क्योंकि आपकी हिंदी मजबूत होगी, ठीक है, इसलिए पीछे के वीडियोज को जरूर देखिए। और आगे जो सीरीज चल रही है दोस्तों, इस पूरी सीरीज को देखना मत भूलिएगा। इसी तरह की एक और सीरीज मैं जीएस में दे रहा हूं दोस्तों, उसमें भी काफी सारे वीडियोज दिए जा चुके हैं, आप उसको जाकर देख लीजिए, उसमें इतिहास, भूगोल, संविधान सबका नंबर आ रहा है। जी हां दोस्तों, प्लेलिस्ट से खाली जुड़ जाइए और अच्छे से आप लोग वीडियोस को देखते चलिए। ऐसे विषय जो यूट्यूब पर पूरी तरह से पढ़ा दिए गए उन्हीं के हैंड रिटन नोट्स हैं कि बच्चों को नोट्स के माध्यम से पढ़ने में थोड़ी आसानी हो जाए। और अगर आप इन किताबों को परचेज करते हैं तो भैया किताब तो सीधे आपके घर जाएगी, पैक होगी, घर जाएगी। आप इसे हमारे वेबसाइट या एप्लीकेशन से ऑर्डर कर सकते हैं। कोई दिक्कत परेशानी है, कैश ऑन डिलीवरी चाहिए, भरोसा नहीं हो रहा है Study91 पर, तो अमेजन है, फ्लिपकार्ट है, वहां से परचेज कर लो, ठीक है, वहां भी किताबें अवेलेबल है। मतलब आप संतुष्ट रहो और कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। चलिए, अच्छा लगा हो तो बताइएगा, तो आगे एक पार्ट और इसका लेके आ जाऊंगा और आपको मजा आ जाएगा, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.